करीब 1500 कार्यकर्ता यहाँ पर अपेक्षित है, यह जानकारी आपको मिली है। और हर तीन साल के बाद संघ के प्रतिनिधि शाखा में से चुने जाते हैं। संघ में एक प्रतिज्ञा का कार्यक्रम होता है। अठारह साल की आयु के अठारह से ऊपर ऐसे संघ स्वयंसेवक जो जीवन भर संघ कार्य में करूँगा ऐसी प्रतिज्ञा लेते हैं। ऐसे प्रतिज्ञित और कार्यशील ऐसे स्वयंसेवकों में से, ऐसे पचास स्वयंसेवकों में से एक शाखा प्रतिनिधि चुनते हैं। ऐसे चालीस शाखा प्रतिनिधि में से फिर एक अखिल भारतीय प्रतिनिधि हर तीन साल के लिए चुने जाते हैं। ये संघ का चुनाव का वर्ष है। ऐसे 203 प्रतिनिधि जो नाम है अखिल भारतीय प्रतिनिधि सभा, तो 203 अखिल भारतीय प्रतिनिधि जो सारे भारत के शाखाओं से चुने गए हैं, इसे यहाँ पर रहेंगे। एक संघ की रचना में प्रांत संघ चालक, प्रांत कार्यवाह, प्रांत प्रचारक, उनके सहायक ऐसी रचना है जिनको अखिल भारतीय कार्यकारी मंडल कहते हैं। ऐसे अखिल भारतीय कार्यकारी मंडल के मेंबर्स 435 हैं। फिर प्रत्येक ऐसे पैंतालीस फोर्टी फाइव प्रांत संघ दृष्टि से है। प्रत्येक प्रांत के शारीरिक, बौद्धिक व्यवस्था, सेवा, संपर्क, प्रचार, प्रचारक ऐसे जो कार्य विभाग है उनके प्रमुख भी सारे देश यहाँ पर आते हैं। इनकी संख्या करीब 300 है। संघ के स्वयंसेवक समाज जीवन के विविध क्षेत्रों में जो राष्ट्र जागरण का कार्य करते हैं, ऐसे 35 से अधिक संगठन काम करते हैं। तो ऐसे संगठनों के भी कुछ कार्य करीब 300 कार्यकर्ता यहाँ अपेक्षित है। ऐसे कुल 1500 की संख्या होती है। वो सारे में जो विविध संगठनों में जो महिलाएं सक्रिय है, प्रमुख स्थान पर वहाँ काम कर रही ऐसी करीब 44 महिलाएं भी इस बैठक में अपेक्षित है। संघ कार्य की जानकारी तो लगातार संघ कार्य 2017 के बाद लगातार बढ़ रहा है और कोरोना के बाद भी संघ की वृद्धि तुरंत पश्चात फिर चल रही है। संघ की रचना में एक 45 प्रांत होते हैं, प्रांतों के नीचे विभाग है, उसके नीचे जिला है। ऐसे कुल 922 जिला सारे भारत के हैं। तो करीब 99% जिलों में संघ का कार्य है।
जिनको हम तहसील या डेवलपमेंट ब्लॉक कहेंगे, ऐसे करीब छः हज़ार पाँच सौ सत्तानवे सिक्स फाइव नाइन सेवन खंड है। इसमें भी करीब 90 परसेंट खंडों तक प्रत्यक्ष संघ की शाखा है। तो संघ कार्य बढ़ रहा है, संघ का विस्तार भी बढ़ रहा है। इसलिए कुछ वर्षों से हमने उसके भी नीचे एक बारह पंद्रह गांवों का समूह उसको उसको मंडल नाम दिया है। ऐसे fifty eight thousand nine eighty one मंडल है। अभी संघ का फोकस सभी मंडलों तक अपना कार्य पहुँचे इस पर है। अभी 47 परसेंट ऐसे मंडलों में संघ कार्य पहुँचा है। बाकी शेष मंडलों में इस आने वाले डेढ़ वर्ष में हम कार्य पहुँचाने का हमारा प्रयत्न रहेगा। दैनिक चलने वाली शाखाएँ अभी seven thousand seventy three thousand one one seven इतनी है, तिहत्तर हज़ार एक सौ एक सौ सतहत्तर। इन शाखाओं में करीब सिक्सटी परसेंट शाखाएँ छात्रों की, विद्यार्थियों की है और कमाने वाले व्यवसायी स्वयंसेवकों की शाखा करीब फोर्टी परसेंट है। चालीस साल से आयु आयु के जो प्रौढ़ स्वयंसेवक है, ऐसे प्रौढ़ों की शाखाएँ ग्यारह परसेंट है। यानी यूथ संघ कार्य में काफ़ी काफ़ी सक्रिय है, ये इस पर से ध्यान में आता है। शाखाओं की संख्या में भी लास्ट ईयर से करीब चार हज़ार चार सौ छियासठ शाखाएँ बढ़ी है। दैनिक शाखा के अलावा एक साप्ताहिक मिलन, सप्ताह में एक बार शाखा चलती है, ऐसे साप्ताहिक मिलन भी करीब twenty seven thousand seven hundred seventeen स्थानों पर साप्ताहिक मिलन चल रहे हैं। इन साप्ताहिक मिलन संख्या में भी लास्ट ईयर से 840 की वृद्धि हुई है। इस प्रकार के संघ कार्य का विस्तार हो रहा है। जहाँ नगर महानगर, वहाँ पर टेन थाउजेंड का यूनिट, उसको नाम दिया बस्ती, ऐसे करीब नगर और महानगर के नगरों में forty four thousand four hundred eleven ऐसी कुल बस्तियाँ हैं। इसमें 52 परसेंट बस्तियों में प्रत्यक्ष संघ की शाखा चलती है। अभी गत वर्ष संघ के स्वयंसेवक विविध क्षेत्रों में जो काम करते वहाँ पर जो महिलाएँ हैं, इनका एक महिला समन्वय नाम से एक काम चलता है। सब एकत्र मिले, महिलाओं का सहभाग बढ़े, उनमें राष्ट्रीय जागृति बढ़े। इस महिला समन्वय की ओर से राष्ट्र सेविका समिति की सहायता से संघ की शताब्दी अभी आने वाली है, उस निमित्त विभाग महिला सम्मेलन का आयोजन हुआ। अब तक करीब चौवालीस प्रांतों में 460 सम्मेलन हुए हैं। इसमें करीब पाँच लाख इकसठ हज़ार महिलाएँ इसमें उपस्थित थी। भारतीय चिंतन में महिलाओं का स्थान क्या है, राष्ट्रीय विषयों पर उनके बारे में जागरण हो, समाज परिवर्तन में महिलाओं का सहभाग बढ़े और सामाजिक क्षेत्र में वो अधिक आगे आकर अपना कार्य कर सके। चार उद्देश्य को लेकर यहाँ पर मुख्यतः ये सारे सम्मेलन महिलाओं के द्वारा आयोजित हुए और महिलाओं ने इसमें उनको उनको प्रबोधन किया है। अभी राम मंदिर के कारण जो राष्ट्र में जागरण हुआ, हम सबने बाईस जनवरी के दिन का सारा अनुभव किया ही है और अभी भी सारे भारत में घूमते हैं तो भगवी पताका लगी हुई आज भी दिखती है सभी स्थानों पर। तो ये सर्वाधिक व्यापक ऐसा जनसंपर्क हुआ है। जो अयोध्या जी में पूजित जो अक्षताओं का वितरण हुआ, जो आंकड़े आए वो संघ स्वयंसेवक या विविध क्षेत्र के कार्यकर्ताओं के द्वारा हुआ संपर्क है, उसके बियॉन्ड लोगों ने इसमें सहभाग किया है। तो करीब पाँच लाख अट्ठानवे पाँच लाख अट्ठानवे हजार सात सौ अठहत्तर इतने गांवों में यह संपर्क हुआ है। ये भारत के कुल गांव संख्या का 90 परसेंट है। करीब उन्नीस लाख अड़तीस हजार सॉरी सॉरी उन्नीस करोड़ अड़तीस लाख परिवारों में संपर्क हुआ है और करीब चौवालीस लाख अट्ठानवे हजार कार्यकर्ता इसमें सक्रिय हुए हैं। ये हमारी नॉन जानकारी, इसके आगे भी बियॉन्ड हुआ है। और सबसे बड़ा कार्यक्रम जो बाईस जनवरी को हुआ, करीब पाँच लाख साठ हजार स्थानों पर करीब नौ लाख पचासी हजार कार्यक्रम हुए। ये मुख्यतः मंदिर केंद्रित कार्यक्रमों की जानकारी है। और करीब सत्ताईस करोड़ इक्यासी लाख चौवन हजार से अधिक ऐसे लोगों इसमें सहभागी हुए। इतना व्यापक सारे भारत में सभी गांवों में करीब करीब इतना उत्साहपूर्ण और कोई भी अन्यथा घटना होने के सिवाय यह जो कार्यक्रम ऐसा अभूतपूर्व हुआ है और इस कारण एक सारे समाज में एक ऊर्जा का अनुभव आ रहा है। इसलिए संघ की योजना ये सारे जो संपर्क हुआ है, खूब लोग एक अनुकूल है, लोग उत्साह में है।
तो अभी संघ शताब्दी तो अगले 2025 के विजयादशमी से 2026 विजयादशमी तक होगी। उसके पहले जो संघ का पहले दिन से डॉक्टर हेडगेवार जी का विचार था कि संघ समाज में एक संस्था संगठन नहीं है, संघ संपूर्ण समाज का संगठन है। इसलिए संघ ने अपनी शताब्दी अलग से मनाने का कोई कारण नहीं है। तो उसके पहले कार्य पूर्ण करने पर हमारा अधिक जोर रहेगा मुख्यतः। इसलिए अगली विजयादशमी के पहले, प्रत्येक शताब्दी वर्ष आरंभ होने के पहले संघ का विस्तार अधिकाधिक व्यापक हो, कार्य का दृढ़ीकरण हो, इस पर मुख्यतः सबका सबका बल रहेगा। और प्रत्यक्ष संघ शताब्दी वर्ष से जो समाज परिवर्तन के कार्य में स्वयंसेवक लगना चाहिए, राष्ट्र की सर्वांगीण उन्नति करने के लिए स्वयंसेवक संघ में सक्रिय होता है, उनकी सक्रियता बढ़े। और जो पांच विषयों के बारे में आपको जानकारी मिली है, जो पंच परिवर्तन है, कुटुंब प्रबोधन, पर्यावरण रक्षा, सामाजिक समरसता, नागरिक कर्तव्य पालन और स्वदेशी का आग्रह, स्व का का प्रकटीकरण समाज जीवन के हर क्षेत्र में हो, इन पांच विषयों को लेकर स्वयंसेवक सक्रिय होंगे। उसके पहले संघ का अधिकाधिक कार्य विस्तार करने का हमारा प्रयास है। और अभी राम मंदिर के कारण इतना व्यापक जनसंपर्क हुआ है, अनेक लोग विदाउट दे ज्वाइनिंग RSS संघ के साथ ऐसे परिवर्तन के कार्य में सहयोग होने के लिए तैयार हैं। उन सबको साथ लेकर हम लोग तो एक बहुत बहुत संघ का नेटवर्क तो बढ़ रहा है, उससे बहुत कई गुना व्यापक समाज का सहयोग इसके माध्यम से यह परिवर्तन करने की योजना बनेगी। और संघ में लोगों के ज्वाइन करने की उत्सुकता तो बढ़ ही रही है। 2017 से 2023 तक जिनको संघ में जुड़ना है और किसको मिलना पता नहीं है, they send the request on the website of RSS, join करना मुझे संघ, तसे ज्वाइन RSS की रिक्वेस्ट 2017 से 2023 तक प्रतिवर्ष एवरेज एक लाख से अधिक ऐसी रिक्वेस्ट आई है। और विशेष अभी जनवरी फरवरी दो महीनों में ये रिक्वेस्ट जो है डबल हुई है। लास्ट ईयर जनवरी फरवरी मिलाकर तेरह हज़ार एक सौ अड़सठ ऐसी रिक्वेस्ट आई थी। 2024 के जनवरी फरवरी दो महीनों में यह रिक्वेस्ट 27,362 ऐसी है।
हो सकता है राम जी की कृपा से जो तो चला है अपहीवल, इस कारण लोगों की उत्सुकता बढ़ी है। ये रिक्वेस्ट करने वालों में सेवेंटी परसेंट ये बीस से पैंतीस आयु के यूथ होते हैं। नागपुर के लोगों के लिए संघ शिक्षा वर्ग यहाँ हमेशा होता रहा है, उसकी जानकारी है। लेकिन अभी संघ के शिक्षा वर्गों के प्रकार में थोड़ा बदल हुआ है। जैसे हम लोगों को यहाँ हमेशा तृतीय वर्ष होगा और तृतीय वर्ष का समापन कार्यक्रम हम लोग हम लोग कवर करने आते हैं। थोड़ा ये कंटेंट बदला है, थोड़ा नॉमेनक्लेचर बढ़ा है, चेंज हुआ है। जैसे पहले सात दिन का प्राथमिक शिक्षा वर्ग, ट्वेंटी डेज का प्रथम वर्ष, ट्वेंटी डेज का द्वितीय वर्ष जो क्षेत्रशः होता था, और नागपुर का वर्ग तृतीय वर्ष पच्चीस दिन का ऐसा जो होता था, उसमें थोड़ा चेंज हुआ है। तो अभी तीन दिन का एक प्रारंभिक वर्ग होगा जो एकदम रॉ ऐसे नए लोगों को सीधे इसमें लेंगे, और प्रारंभिक वर्ग करने के बाद ही फिर सात दिन का प्राथमिक शिक्षा वर्ग होगा। उसके बाद जिसको पहले प्रथम वर्ष कहते थे उसके बदले अभी तो पंद्रह दिन का संघ शिक्षा वर्ग ऐसा होगा। क्योंकि लोगों की व्यस्तता बढ़ी है तो बीस इक्कीस दिन समय निकालना उनके लिए थोड़ा संभावना कम है। खूब बड़ी मात्रा में यूथ इसमें जुड़ रहा है। ठंड प्रतिवर्ष करीब पंद्रह से सत्रह हजार युवक ये प्रथम वर्ष में सहभागी हो, होते थे और प्राथमिक शिक्षा वर्ग में करीब एक लाख यूथ प्रतिवर्ष आते थे। इसलिए अभी इसके आगे संघ शिक्षा वर्ग पंद्रह दिन का होगा, जिसको पहले द्वितीय वर्ष कहते थे वह जोन वाइज क्षेत्रशः होगा, बीस दिन का होगा, उसका नाम रहेगा कार्यकर्ता विकास वर्ग एक। और नागपुर का जो वर्ग होगा जो तेरह मई से आरंभ होने वाला है, उसका छः जून को प्रकट समारंभ होने वाला है, उसका नाम तृतीय वर्ष के बदले कार्यकर्ता विकास वर्ग दो ऐसा रहेगा। तो ऐसा एक उसके कंटेंट में भी चेंज हुआ है। थोड़ा व्यावहारिक प्रशिक्षण समाज परिवर्तन के दृष्टि से पाँच दिन का प्रत्यक्ष फील्ड में शिक्षार्थियों को ले जाकर व्यावहारिक प्रशिक्षण देना, ऐसा थोड़ा चेंजेस करते हुए अभी ये नया पाठ्यक्रम, नया नॉमेनक्लेचर लागू होने का यह पहला वर्ष है। यह जानकारी मैं आपको दी है। और अभी वैसे ये तो प्रेस ब्रीफिंग ही है, इसको बैठक के बारे में जानकारी मुझे मुख्यतः देनी थी। बाकी अनेक विषय के बारे में आपके मन में प्रश्न होंगे तो सर कार्यवाह सत्रह तारीख को यहाँ पर उपलब्ध रहेंगे और सारे प्रश्न आप उनके लिए रिजर्व रखिए। बैठक के बारे में कुछ अगर आपके मन में प्रश्न हो तो पूछिएगा। नहीं, समयावधि पच्चीस दिन की है।
चर्चा करण्याचं कारण नाही, सर्वाधिक मतदान झालं पाहिजे, हे नागरिक कर्तव्य म्हणून आपलं काम आहे ना, त्यामुळे ते आव्हान असणार आहे। स्वयंसेवक देखील लोकांनी सर्वाधिक हाँ सर्वाधिक मतदान लोग करें, यह संघ की भूमिका पहले से रही है। काही
स्थापनेपासून काही विषय संघाने धरून ठेवले होते.
संघाच्या स्थापनेपासून संघाने काही विषय धरून ठेवले होते, त्याच्यामध्ये राम मंदिर, आर्टिकल थ्री सेवन्टी आणि सी ए, आपण सी ए आता लागू झाला आहे. तर पुढच्या शताब्दी महोत्सवाच्या काळात ABPS मध्ये पुढच्या शंभर वर्षाचं किंवा शं-, पंचवीस वर्षाचं काही प्लॅनिंग होतंय का? आपण अखंड भारतची भूमिका आता मनमोहन, अ, अ, सरसंघचालकांनी काही ठिकाणी मांडली होती, या संदर्भात काही भूमिका ABPS मध्ये होणार आहे का?
या बैठकीत नाही, बाकी यासंबंधी प्रश्न आपण सत्राला विचारा त्यांना।
सर, कौन कौन से प्रस्ताव आ रहे हैं? सिर्फ राम मंदिर के अलावा और कौन से प्रस्ताव हैं?
माइक, माइक ले लीजिए थोड़ा, माइक ले लीजिए,
प्रस्ताव तो केवल एक ही है, राम मंदिर के कारण जो जागरण हुआ है उसको लेकर हम सबने मिलकर आगे क्या करना उसको लेकर एक प्रस्ताव रहेगा। और देवी अहिल्याबाई होलकर जो एक, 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 एक एग्जाम्पलरी ऐसे रूलर थी, एक महिला भी थी, तथाकथित पिछड़े जाति से भी थी, उसका जो राष्ट्रीय दृष्टिकोण था, सारे भारत में धार्मिक स्थानों, स्थानों का पुनरुद्धार करना, लोगों की आर्थिक व्यवस्था ठीक करना, अच्छा, अच्छा सुशासन वगैरह, उनके जीवन के बारे में बहुत कम जानकारी लोगों को है। उनको लेकर देश भर में एक जानकारी देने के लिए कार्यक्रम होंगे। तो उस निमित्त सरकार का स्टेटमेंट केवल यहाँ पर जारी होगा। एक प्रस्ताव है, एक स्टेटमेंट है। अभी संघ स्वयंसेवकांना को विपरीत स्थिति में काम करने की आदत ही है और काम बढ़ रहा है सतत, और धीरे-धीरे ये अनरेस्ट निर्माण करने वाले शक्तियाँ थोड़ी कमज़ोर हो रही है। लेकिन यहाँ चर्चा नहीं होगी, लेकिन प्रत्येक प्रांत अपनी जो विशेष काम बताया गया उसमें स्वाभाविक उसका उल्लेख होगा।
माइक दे दो ना.
साथ लेकर चलना है और अब, अ, भव्य राम मंदिर के उद्घाटन के बाद तो अब वो, अ, जो एक झगड़ा था, एक फॉल्ट लाइन जो थी वो भी अब खत्म हो गई है। तो अब जो दूसरी कम्युनिटीज हैं, जो माइनॉरिटीज हैं, वो उनका किस तरह से, अ, कैसे रीच आउट करेगा संघ उनके बीच में, कैसे अपने आप के साथ जोड़ेंगे? क्योंकि आपने कहा कि एक सोशल ऑर्गेनाइजेशन सबसे बड़ा ये बड़ा है।
संघ की भूमिका पहले से यह है कि भारत का 140 करोड़ समाज सारा हिंदू ही है, सब, क्योंकि सबके पुरखे हिंदू थे, हमारी संस्कृति एक है, और हमारी भारत माता है। वो संघ कार्य में, संघ शाखा में, जिनको आप माइनॉरिटी कह रहे हैं, ऐसे लोग ऑलरेडी सक्रिय हैं। अब उनके मन में जो संघ के बारे में भय निर्माण किया जाता था, अब वो धीरे धीरे दूर हो रहा है। संघ के अधिक नज़दीक आ रहे हैं, उनका सहभाग बढ़ रहा है।
सं, संदेश खाली को लेके भी कोई प्रस्ताव आएगा?
प्रस्ताव नहीं आएगा।
अ, मनमोहनजी हे
चलिए बस लास्ट क्वेश्चन अभी, क्योंकि बैठक के बारे में ज़्यादा प्रश्न ही नहीं, ऐसा मुझे लग
एक देशातल्या एकंदर मनमोहनजी देशातल्या एकंदर आर्थिक सामाजिक स्थितीबद्दल आणि शेतकऱ्यांच्या स्थितीबद्दल यात कुठे चर्चा होऊन राहिलेली आहे का? कारण की एकही प्रस्ताव तुमचे नाही आहे म्हणून विचारतो.
इस बैठक में नहीं होगी।
कुठलीच चर्चा होणार नाही आहे देशाच्या एकंदर अंतर्गत सुरक्षा.
नहीं नहीं। सभी क्षेत्र में स्वयंसेवक काम कर रहे हैं, समाज को साथ लेकर, तो ऑलरेडी वो लोग काम कर ही रहे हैं अपने संगठन में।
रिव्ह्यूमध्ये काही मिळालं का? आढाव्यात काही मिळत आहे का?
सरकार्यवाह को पूछिए आप। चलिए, तो आप सबका धन्यवाद। आपका ये लास्ट क्वेश्चन
हाँ, अब, अब, अब,
अ,
अब एक साथ पूछ लीजिए, वो जवाब दे देंगे। आपने सुनाई नहीं दिया कुछ।
सर, सर,
आप माइक ले लीजिए ना, ऐसा मत
माइक, माइक दीजिए।
हॅलो. सीएए लागू झाल्यानंतर सर्वाधिक घरे बांग- बांगलादेशी आणि पाकिस्तानी यांना मिळणार असं अरविंद केजरीवाल म्हणतात, यावर आपलं काय मत आहे?
आप एक साथ जवाब दीजिए।
सर, आपने कहा संघ के स्वयंसेवकों का ये हमेशा ऑब्जेक्टिव है कि सर्वाधिक मतदान हो, तो ऐसा आह्वान कुछ होगा अभी आगे चल के?
नहीं, स्वयंसेवक घर घर जाकर बात करते हैं, ऐसे ही होगा। चलिए ठीक है, आप सबका धन्यवाद। बाद में पूछिए आप उसको, जो बैठक के बारे में विषय नहीं।
बहुत बहुत धन्यवाद।
चलिए।